प्रॉपर्टी के दाम लगातार बढ़ते जा रहे हैं, जिसके कारण शहरी इलाकों में रहने वाले लोगों के लिए घर खरीदना मुश्किल होता जा रहा है। और इसी बीच देश की केंद्र सरकार होम लोन पर ब्याज सब्सिडी स्कीम की शुरुआत करने जा रही है। न्यूज़ एजेंसी राइटर्स के सूत्रों के हवाले से यह जानकारी मिली है कि सरकार स्मॉल अर्बन हाउसिंग सेक्टर के लिए सस्ते दर पर लोन मुहैया कराने के लिए 600 मिलियन यानी कि तकरीबन साठ हज़ार करोड़ रुपए खर्च करने की योजना पर काम कर रही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 15 अगस्त को लाल किले से अपने भाषण में इसका ऐलान किया था। हालाँकि उनके इस भाषण के बाद में अब तक कोई ऑफिशियल डिटेल सामने नहीं आई है, लेकिन राइटर की रिपोर्ट के मुताबिक इस स्कीम के तहत 9 लाख रुपए तक के लोन पर तीन से साढ़े छः प्रतिशत कम दर पर ब्याज मिल सकेगा। 20 साल के लिए 50 लाख रुपए से कम हाउसिंग लोन को इस स्कीम के दायरे में लाने का प्रस्ताव है। इस रिपोर्ट में कहा गया है कि अगले कुछ महीनों में बैंक इस स्कीम की शुरुआत कर सकते हैं। एक सरकारी अधिकारी ने बताया कि लाभार्थी के लोन अकाउंट में पहले ही ब्याज में छूट का लाभ क्रेडिट कर दिया जाएगा। फिलहाल इस स्कीम का प्रस्ताव 2028 तक के लिए है और इसे अंतिम रूप दिया जा रहा है। अगर इस स्कीम को लागू कर दिया जाता है तो शहरी इलाकों में कम इनकम वाले 25 लाख लोगों को लाभ मिल सकता है जो घर खरीदना चाहते हैं। अधिकारी के हवाले से यह भी बताया गया है कि सब्सिडी क्रेडिट की यह रकम इस बात पर निर्भर करेगी कि घरों को लेकर कितनी डिमांड देखने को मिल रही है। जाहिर सी बात है कि पीएम मोदी ने अगस्त में दिए अपने भाषण में कहा था कि हम आने वाले वर्षों में एक नई योजना लेकर आ रहे हैं जिसमें शहरों में रह रहे उन परिवारों को फायदा होगा जो कि किराए के मकान, झुग्गियों, चौल या फिर अनाधिकृत कॉलोनियों में रह रहे हैं। आपको बता दें कि साल में लोकसभा चुनाव नज़दीक है, जिसके चलते सरकार देशवासियों के लिए कई तोहफे दे रही है। हाल ही में केंद्र सरकार ने महंगाई को देखते हुए घरेलू रसोई गैस की कीमतों में लगभग अठारह फीसदी की कटौती भी की है।